Welcome YouTube, I am Aniket and you are watching Vet Study. तो आज हम डिस्कस करेंगे वीडियो के अंदर कि methods, different methods of milking क्या है। देखिए, लास्ट जो मैंने टॉपिक डिस्कस करा था बीसीएस, वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट था, वो भी क्वेश्चन आया था आ, मेरे पेपर में, और ये भी क्वेश्चन आया था, ये भी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है कि मेथड्स ऑफ milking क्या होते हैं। अब मेथड्स ऑफ milking डिस्कस करने से पहले आ, ये डिस्कस करते हैं कि एक्चुअल में हम ये डिस्कस कर ही क्यों रहे हैं, ठीक है, इतना ज़रूरी क्या है मेथड्स ऑफ milking को डिस्कस करना। तो देखिए, मेथड्स ऑफ milking इसलिए इंपॉर्टेंट है कि ये सिर्फ ना तो मिल्क को अफेक्ट करेगा कि आप सही तरीके से मिल्क, कितना मिल्क आप निकाल रहे हैं, ठीक है, ये मिल्क की क्वांटिटी पर डिपेंड करेगा। इसके अलावा ये जो काउ की अडर हेल्थ है उस पर भी, उसको भी अफेक्ट करता है। कई बार जो अडर से रिलेटेड प्रॉब्लम है लाइक मैस्टाइटिस, वो डिसीजेज़ जब हो जाती हैं काउ को तो उसका बहुत सारा जो एक तो उसकी खुद की लाइफ ख़राब होती है, इसके अलावा जो उसका प्रोडक्शन है वो भी बहुत बेकार हो, हो जाता है। तो इसीलिए हमें जैसे कहते हैं prevention is better than cure, तो हमें प्रिवेंशन के तौर पर अच्छी milking प्रैक्टिस को आ, करना है ताकि इंजरी ना हो अडर को और टीट्स को। तो इसीलिए यहाँ पर हमारी चार टाइप की milking मेथड्स हैं जिन्हें हम एक एक करके डिस्कस करते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। नंबर वन है स्ट्रिपिंग मेथड। तो जो स्ट्रिपिंग मेथड है इसके अंदर आ, क्या होता है बेसिकली कि सबसे पहला जो ये मेथड है इसे हम कैसे परफॉर्म करते हैं, ये इंपॉर्टेंट है। तो स्ट्रिपिंग मेथड के अंदर आपको क्या करना होता है कि आपको थंब, ये देखिए जैसे ये थंब और फोर फिंगर, इससे आपको जो टीट है उसे ऐसे पकड़ना है और ऐसे करके आपको क्या करना है, उसे पुल करना है और milking करनी है। तो आपको थंब और फोर फिंगर से बेस ऑफ the teat तक आपको होल्ड करना है और फिर आपको मूव करना है। तो ये एक मेथड है and this is known as stripping. और इस स्ट्रिपिंग के अंदर क्या होता है कि जो टीट है उसे उसकी एंटायर लेंथ पर आपको प्रेस करना है, ठीक है। और ये जो प्रोसेस है ये सक्सेशन के अंदर आपको करनी है, ठीक है, मतलब जैसे पल्सेशन टाइप में आपको ये प्रोसेस करनी है बाय हैंड। और सबसे इम्पॉर्टेंट पॉइंट जो इसके अंदर आता है वो ये है कि ये जो प्रोसेस है वो स्मॉल काउज़ के अंदर अडॉप्ट करी जाती है। स्मॉल काउज़ जो कि पहली बात तो जो स्मॉल ब्रीड्स की होती हैं, अब जब स्मॉल ब्रीड्स की हैं तो जो उनके टीट्स होते हैं वो भी स्मॉल होते हैं, ठीक है। या फिर कई काउज़ ऐसी होती हैं जो फर्स्ट टाइम जिनका काविंग हुई होती है, ठीक है, और उनके टीट्स बहुत छोटे हैं, ठीक है, तो उन केसेस के अंदर जो मेथड यूज़ करा जाता है वो स्ट्रिपिंग ही यूज़ करा जाता है, क्योंकि जो बाकी मेथड्स हैं वो उसके लिए सूटेबल होते नहीं, वो भी मैं बताऊँगा कि क्यों नहीं हो पाते। इसके।
अलावा एक इंपॉर्टेंट बात और है, वो भी मैं आपको बताऊंगा। तो नेक्स्ट पॉइंट, नेक्स्ट जो मेथड है वो हमारा क्या आता है, फुल हैंड मेथड। तो फुल हैंड मेथड हमारा क्या है कि सबसे बेस्ट मेथड है। अगर कोई, अगर आपका फिलअप आता है या कोई पूछता है कि बेस्ट मेथड ऑफ milking बताइए, तो वो है फुल हैंड मेथड। तो full hand method is the best method for milking. क्यों है? As it cause minimum injury to the teat. ठीक है, तो मिनिमम इंजरी ये कॉज करता है टीट्स को। अब इसके अंदर क्या करा जाता है, इसके अंदर आप टीट को ऐसे पकड़ते हैं, ठीक है, इस, इस टाइप से आप टीट को पकड़ते हैं, मतलब कि इस जगह पर टीट आना चाहिए और मतलब आपका ये, ये, ये याद रखिएगा ये जो थंब है ये ऊपर होना चाहिए, ठीक है। तो in this method teat is encircled, ऐसे आप इंसर्कल कर लेंगे with the index finger and the thumb at the junction of the teat, ऊपर की side and the udder. Teat और, अ, अडर का जो जंक्शन है वहां पर होना चाहिए, ठीक है, तो ये वहां पर प्रेजेंट होता है। The other portion of the teat is closed with remaining finger and the, uh, and passed on side against the palm. तो ऐ-, ऐसे करके जो ये वाली milking होती है, ये वाली है फुल हैंड milking. अब क्या होता है कि फुल हैंड milking, अ, कंप्लीट जो मिल्क है वो इजेक्ट नहीं हो पाता, तो, अ, इनिशियली फुल हैंड milking करने के बाद लास्ट का जो मिल्क है उसे आप स्ट्रिपिंग के थ्रू भी, अ, इजेक्ट कर सकते हैं, ठीक है। तो ये फुल हैंड milking हो गया। अ, तो इसकी अब, अ, इमेज आ रही होगी, आप वो इमेज देख सकते हैं। इसके बाद हमारा आता है तीसरा मेथड जो कि है नकलिंग। तो अगर आपसे पूछे कि सबसे बेकार मेथड कौन सा है milking का, तो वो ये नकलिंग मेथड है, सबसे बेकार मेथड, और ये एडवाइजेबल नहीं है। क्यों नहीं है? क्योंकि ये सबसे ज़्यादा इंजरी टीट्स को करता है। इसके अंदर क्या होता है कि हमने, अ, फुल हैंड के अंदर यहाँ पर ऐसे रखा था थंब, ठीक है, और नकलिंग के अंदर इस थंब को हम अंदर रखेंगे इस टाइप से, ठीक है, और अंदर रखने के बाद टीट अंदर लिया और फिर ऐसे करके तब milking करेंगे। इससे क्या दिक्कत होती है कि बहुत ज़्यादा प्रेशर पड़ता है टीट्स के ऊपर और वो टीट्स इंजर्ड हो जाते हैं, ठीक है। तो pressing the thumb against the teat while the teats are in between the thumb and finger, thumb और फिंगर के बीच में क्या आ गए, यहाँ पर टीट्स आ गए, और फिर जब आप उसे ऐसे कर रहे हैं तो मैक्सिमम इंजरी यहाँ पर होने के चांसेस होते हैं, और ये मेथड कभी भी एडवाइजेबल नहीं होता है, नकलिंग मेथड, ठीक है। नकलिंग के बाद हमारा जो फोर्थ मेथड आता है वो है मशीन milking. तो मशीन milking आप देख सकते हैं कि काफ़ी जगह आपने ये मशीन देखी होगी, स्क्रीन पर भी आपको इमेज शो हो रही है, ठीक है। तो इसमें क्या होता है कि जो milking मशीन, milking है वो मशीन के से होती है और ये जो उन हर्ड्स के लिए अरेंज करा जाता है जहाँ पर large number of cows present होती हैं। अब यहाँ पर एक बात है कि जो मिल्क है वो आ, मतलब उसके अंदर कॉन्टिन्यूस फ्लो होता है। इसका एक जो एडवांटेज है वो ये क्या है कि ये जो लेबर कॉस्ट है उसे रिड्यूस कर देता है, ठीक है। वहाँ पर तो अलग अलग लेबर लगेगी, ठीक है, भाई जा कर के milking करनी है, बट यहाँ पर आप मशीन लगाइए, मशीन जितनी लगाते जाएंगे लेबर कॉस्ट रिड्यूस होती चली जाएगी। एक बार मशीन खरीद लीजिए, ठीक है, वो लगाते जाइए, लेबर कॉस्ट रिड्यूस। इसके अलावा शॉर्ट टाइम ऑफ milking, ठीक है, लेबर थोड़ा ज़्यादा टाइम लेंगी बट milking milking का जो मशीन से हो रही है उसमें ज़्यादा टाइम नहीं लगता क्योंकि यहाँ पर कॉन्टीन्यूस फ्लो होता है मिल्क का, ठीक है। और ये लेस इंजरी देता है टीट्स को। और यहाँ पर hygiene method of milk production है, ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है कि यहाँ पर हाइजीन मेंटेन करा जाता है। अब हाइजीन कैसे मेंटेन हो रहा है, क्योंकि यहाँ पर कोई भी हैंड नहीं लग रहे हैं, ठीक है, अडर को कोई भी हैंड्स नहीं लग रहे हैं, तो इसलिए यहाँ पर हाइजीन क्रिएट होता है। ना, ना ही यहाँ पर मिल्क इधर उधर गिर रहा है, ना ही यहाँ पर मिल्क ओपन एयर के अंदर एक्सपोज हो रहा है, ठीक है, वो क्लोज कंटेनर के अंदर स्टोर हो रहा है। वहाँ पर तो क्या होता है कि अगर हम ओपन में milking कर रहे हैं तो जो, जो बकेट है वो ओपन में एक्सपोज हो रही है, ठीक है, ऊपर से कोई भी इंसेक्ट है, हेयर्स हैं एनिमल के, डेंडर, वो सब भी उसके अंदर गिर सकता है। बट यहाँ पर ये पूरा हाइजीन मेथड ऑफ milking है। और यहाँ पर ये काम कैसे करता है, बेसिकली जो मशीन है, जो पल्सेटर है, वो पल्स क्रिएट करता है, ठीक है, पल्सेशंस क्रिएट करता है, जिनकी वजह से जो मिल्क है वो इजेक्ट होता है। जो काव है उसे ऐसी फील आती है कि काफ जो है वो सकल कर रहा है, ठीक है, तो वहाँ पर मिल्क हमारा इजेक्ट होता है इस काव के अंदर। अब यहाँ पर कुछ प्रिकॉशंस हैं जो कि हमें लेनी चाहिए milking करते समय। इस पहले इसमें आता है कि रेगुलर टाइम और सेम पर्सन होना चाहिए milking के लिए। रेगुलर टाइम और सेम पर्सन क्यों हम बोल रहे हैं, क्योंकि बेसिकली देखिए हार्मोनल जो भी ये प्रोसेस है ये पूरा का पूरा एक जो milking है ये एक हार्मोनल प्रोसेस है, ठीक है। मिल्क इजेक्शन किसकी वजह से होता है, ऑक्सीटोसिन हार्मोन की वजह से होता है, ठीक है। तो ये जो पूरा प्रोसेस है ये एक हार्मोनल प्रोसेस है, तो इसे रेगुलेट भी हार्मोन्स ही करेंगे, तो इसीलिए जो एक टाइमिंग है वो मेंटेन करना बहुत ज़रूरी है इसमें, ठीक है। और जनरली इंडिया के अंदर टू टाइम milking प्रैक्टिस करी जाती है, जनरली देखा गया है। और इसके अलावा सेम पर्सन सेम पर्सन हम इसलिए बोल रहे हैं, कई बार जो दूसरे पर्सन होते हैं उनके साथ एनिमल इतना कंफर्टेबल होता नहीं और वो मिल्क इजेक्ट नहीं हो पाता टीट्स के थ्रू, इसीलिए सेम पर्सन प्रेफर करा जाता है। इसके अलावा नॉइज़ भी हमें अवॉइड करनी चाहिए, क्योंकि नॉइज़ अवॉइड अगर हम करेंगे तो भी जो मिल्क इजेक्शन है टीट्स के थ्रू वो कम होता है, ठीक है। एनिमल अगर डरा हुआ हो, एनिमल जब रिलैक्स हो, इसीलिए हम खाना देते हैं एनिमल जब हम milking कर रहे होते हैं तो एनिमल जितना रिलैक्स होगा उतना अच्छा मिल्क इजेक्ट होगा, ठीक है। इसके अलावा अगर ऐसा नहीं है कि जाते ही आप milking करना स्टार्ट कर दें, उससे पहले आपको अडर को, डर्टी जो अडर है उसे आपको वॉश करना पड़ेगा, टीट्स को आपको वॉश करना पड़ेगा, ठीक है।
ताकि अगर कोई भी, क्योंकि एनिमल जो उसका पूरा एक्सक्रीटा होता है, यूरिन होता है, फीसिस होते हैं, वो उन्हीं के आसपास वहाँ पर बैठा हुआ होता है, ठीक है। और जब हम milking करते हैं तो जो टीट कैनाल्स हैं वो ओपन होती हैं, ठीक है। तो अगर वहाँ पर बैक्टीरियाज अगर होंगे तो चांसेस ज़्यादा रहेंगे कि वो, अ, ऊपर टीट कैनाल में चले जाएं और वहाँ पर इन्फेक्शन कॉज कर दें, मैस्टाइटिस कर दें। तो इसी वजह से इस चीज़ को प्रिवेंट करने के लिए वहाँ पर पूरे अडर को वॉश करना होता है और इनिशियल जो मिल्क, अ, की जो, अ, आप कह सकते हैं मिल्क है उसे डिस्कार्ड करा जाता है। याद रखिएगा जो ये प्रैक्टिस है कि मिल्क को कहीं पर भी, मतलब वो ज़मीन पर, ग्राउंड पर जो डिस्कार्ड करते हैं मिल्क को, वो अच्छी प्रैक्टिस नहीं है, ठीक है। आपको मिल्क को अगर डिस्कार्ड करना है तो अलग डिस्कार्ड करिए। इसके अलावा, अ, आप कभी भी मिल्क को लु-, अ, जो टीट्स हैं उन्हें लुब्रिकेट करने के लिए यूज़ मत कीजिएगा, ये एक अच्छी प्रैक्टिस नहीं है। और यहाँ पर कंप्लीट milking 5 से 7 मिनट के अंदर हो जानी चाहिए, इतने ही टाइम में, अ, मैक्सिमम मिल्क इजेक्शन होता है। तो यहाँ पर हमने, अ, सारे मेथड ऑफ milking देखे। जो इसमें मैंने इंपॉर्टेंट बात बताई वो ये कि बेस्ट मेथड ऑफ milking अगर कोई आपसे पूछे तो वो ये है फुल हैंड milking, और लास्ट में फुल हैंड प्लस स्ट्रिपिंग अगर आप कर दें तो वो तो सबसे बेस्ट है कि जो लास्ट का जो मिल्क होगा वो भी इजेक्ट हो जाता है, ठीक है। तो इसके अंदर हमने 4 मेथड डिस्कस कर लिए, उसके अलावा प्रिकॉशंस क्या लेनी है वो हमने डिस्कस कर लिया। तो यहाँ पर आपके मेथड ऑफ milking जो है वो ख़त्म होते हैं। Thanks for watching this video. If you like then please press the thumbs up and subscribe to Vet Study.